हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Honor ninety. इस फोन के साथ Honor ने इंडिया में अपनी वापसी कर ली है। मैंने इस फोन को ऑर्डर किया है इस व्हाइट कलर में, जो कि इस खूबसूरत पैटर्न के साथ आता है। आज इस वीडियो में मैं आपको इस फोन के चालीस से ज्यादा अमेजिंग features बताने वाला हूं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, क्योंकि बहुत टाइम के बाद आप ये Honor का पहला स्मार्टफोन देख रहे हैं, तो सबसे पहले तो मैं आपको इस फोन का यू आई दिखा देता हूं। कुछ इस तरीके का आपको कंट्रोल सेंटर मिलता है। इस तरीके से आप नोटिफिकेशन पैनल में जा सकते हैं। सेटिंग्स के लुक की बात करें तो कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा और आइकन्स आप यहां पर देख सकते हैं। ओवरऑल जो यू आई है वो मुझे बहुत ज्यादा स्मूथ लगा और सबसे स्पेशल चीज है जो एनिमेशंस हैं वो बहुत ही ज्यादा स्मूथ हैं। इस फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर आपको मिल जाता है। सेटिंग्स में अगर आप होम स्क्रीन एंड वॉलपेपर में जाएंगे तो यहां पर आपको ए ओ डी का ऑप्शन मिलेगा। बाय डिफॉल्ट एनेबल्ड है, आप चेंज कर सकते हैं कि कब आपको इसको देखना है। ऑल डे के ऊपर इसको सेलेक्ट कर सकते हैं और यहां पर बहुत सारे डिफरेंट तरीके के ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको दिए गए हैं। आप कोड चूज कर सकते हैं, एनालॉग या डिजिटल क्लॉक्स लगा सकते हैं और बहुत सारे ऑप्शन हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको मैगजीन अनलॉक का एक ऑप्शन मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि लॉक स्क्रीन के ऊपर आपको हर बार एक नया वॉलपेपर देखने के लिए मिले, मोस्टली जिस भी फोन में ये फीचर होता है उसके साथ आपको एड्स मिलती हैं, लेकिन ये फीचर बहुत अच्छे से काम करता है और कोई एड्स नहीं दिखाता और बहुत अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स भी इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पर ही दोस्तों आपको आइकन्स का ऑप्शन भी मिलता है। इस फोन में आपको मल्टीपल आइकन पैक्स दिए गए हैं। बाय डिफॉल्ट जो है वो ये वाला अप्लाई किया गया है, लेकिन अगर आप इस तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको और भी काफी सारे आइकन पैक्स मिल जाएंगे। एक चीज जो मैंने इस फोन में नोटिस किया दोस्तों, बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पर कोई ऐप ड्रॉअर नहीं मिलता। सारे ऐप्स जो हैं वो आपके होम स्क्रीन के ऊपर मिलेंगे और सेटअप के दौरान आप उसको चेंज भी नहीं कर सकते हैं। अगर आपको उसको चेंज करना है तो सेटिंग्स में होम स्क्रीन एंड वॉलपेपर के अंदर आपको होम स्क्रीन स्टाइल का ऑप्शन मिल जाएगा। यहां से अगर आप चाहें तो इसको ड्रॉअर के ऊपर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको इस तरीके का ऐप ड्रॉअर मिल जाएगा। Honor ने आपको इस फोन में फ्लोटिंग विंडोज का ऑप्शन भी दिया है। अगर आप रिसेंट्स में जाते हैं तो किसी भी ऐप के लिए आपको यहां पर टैप करना है और उस ऐप को आप इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर सकते हैं। इसको आप इस तरीके से रिसाइज कर सकते हैं या फिर अगर आप बिल्कुल मिनिमाइज कर देंगे तो इस तरीके से साइड में ये प्लेस हो जाएगा, या फिर अगर आप इसको इस तरीके से साइड में प्लेस करेंगे तो ये एक शॉर्टकट की तरह भी यहाँ पर प्लेस हो जाएगा। वैसे आपको एक मल्टी विंडो डॉक भी मिल जाता है। अगर आप किसी भी तरफ से स्वाइप करके होल्ड करते हैं तो आपका ये मल्टी विंडो डॉक जो है वो ओपन हो जाता है। इसको भी आप यूज कर सकते हैं डायरेक्टली किसी भी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में ओपन करने के लिए, या फिर अगर आपको स्प्लिट स्क्रीन यूज करना है वो चीज भी आप इससे डायरेक्टली कर सकते हैं ऐप को ड्रैग एंड ड्रॉप करके। एक और चीज जो इस Honor के फोन में मुझे खास लगी वो है एक कार्ड्स का ऑप्शन। अगर आप यहाँ पर देखेंगे ये जो क्लॉक और कैलेंडर है ये नॉर्मल विजेट्स नहीं है, बल्कि मैंने यहाँ पर कार्ड्स ऐड किए हैं जो कि एक एडिशनल ऑप्शन आपको मिलता है। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर इस तरीके से पिंच करके यहाँ पर कार्ड्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ऑप्शंस दिए गए हैं। ये थोड़ा आईफोन जैसा ऑप्शन है जिसमें आपको ऐसे ही कुछ कार्ड्स देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन ये काफी अच्छे लगते हैं। इस तरीके से आप कॉन्टैक्ट कार्ड्स भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं।
आप इस फोन में होम स्क्रीन के ऊपर किसी भी फोल्डर को एनलार्ज भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये वाला फोल्डर अगर आप देखेंगे इसको मैंने एनलार्ज कर रखा है। अगर मैं इसके ऊपर लॉन्ग टैप करता हूँ तो यहाँ पर मुझे इसको श्रिंक करने का ऑप्शन भी मिलता है। एनलार्ज करके आप कम जगह में ज्यादा ऐप्स रख पाते हैं और डायरेक्टली आप किसी भी ऐप को ओपन करना है तो उसके ऊपर इस तरीके से टैप भी कर पाते हैं। और एक स्पेशल ऑप्शन यहाँ पर सजेशंस का आप देख पाएंगे दोस्तों, जो कि यो यो सजेशंस का है। यहाँ पर अगेन कोई भी ऐड नहीं है, बल्कि आपको सजेस्ट की जाती हैं ऐप्स जो कि आप ज्यादा यूज करते हैं। जो भी आपकी रिसेंट यूज्ड ऐप्स हैं वो आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पर मिलती रहेंगी, जो कि एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है। एक और ऐसा ए आई सजेशंस वाला फीचर मुझे कंट्रोल सेंटर में भी देखने के लिए मिला दोस्तों। कंट्रोल सेंटर में ये जो दो ऑप्शंस हैं वो तो डिफॉल्ट हैं, ऐसी ही रहती हैं, लेकिन यहाँ पर जो दो ऑप्शंस हैं वो ए आई की मदद से ऑटोमेटिकली अपडेट होती रहती हैं, जो भी ऑप्शंस आप ज्यादा यूज करते हैं। और एक ऑप्शन दोस्तों जिससे मुझे पुराने ओनर के फोन्स की याद आ गई वो है मिरर का ऑप्शन। पहले भी जो ओनर के फोन्स आते थे उसमें ऐसा ही मिरर का ऑप्शन आपको मिलता था। बेसिकली ये फ्रंट कैमरा को यूज करता है और अगर आपको मिरर जैसा एक फीचर यूज करना है वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट फ्रेम्स का ऑप्शन मिलता है और इसके अंदर आपको कुछ एडिशनल features मिल जाते हैं, जिसके टच करके आप इसको पोज कर सकते हैं, डबल टच करके इस तरीके से जूम इन कर सकते हैं। इस फोन का जो गैलरी ऐप है दोस्तों उसके अंदर भी आपको काफी अच्छे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसके किसी भी फोटो को अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो उसको मोर में जाके आप हाइड कर सकते हैं डायरेक्ट गैलरी ऐप के अंदर से। और यहाँ पर अगर आप क्रिएट में जाएंगे तो आपको इंस्टेंट मूवी और कट जैसे ऑप्शंस दिए गए हैं, जिसकी मदद से आप वीडियोस को भी गैलरी ऐप की मदद से ही एडिट कर सकते हैं। गैलरी के अंदर दोस्तों एक और बहुत ही कमाल का फीचर आपको बताता हूं। अगर आपने कोई भी फोटो कैप्चर किया है उसके अंदर आप डायरेक्टली कुछ टेक्स्ट को इस तरीके से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। अगेन एक आईफोन जैसा फीचर जो कि इस फोन में बहुत ही अच्छे से काम करता है। सेटिंग्स के अंदर एक अच्छा ऑप्शन आपको ओनर कनेक्ट का दिया गया है, जिसकी मदद से आप ओनर डिवाइसेस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास ओनर का कोई टैबलेट भी है या फिर अगर आप पीसी के साथ फोन को कनेक्ट करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप डाटा ट्रांसफर कर पाएंगे। कॉल्स या नोटिफिकेशंस आपको डायरेक्टली पीसी के ऊपर आ जाएंगी या फिर इवन फोन के कैमरा को आप यूज कर पाएंगे पीसी के कैमरा की तरह। ये सब चीजें आप इसकी मदद से यूज कर सकते हैं। वैसे दोस्तों मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि इस फोन का जो यू आई है वो मुझे काफी अच्छा लगा। इस फोन में अगर आप डार्क मोड भी यूज करते हैं उसको भी काफी अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया गया है। जिस तरीके से आपको सैमसंग के फोन्स में मिलता है सेम उसी तरीके से यहाँ पर इसको इंप्लीमेंट किया गया है। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर अगर आप आई कंफर्ट के अंदर जाएंगे तो एक ऑप्शन आपको नाइट डिस्प्ले का भी मिलता है, जो कि ऑटोमेटिकली डिस्प्ले को एडजस्ट करता रहेगा कलर टेम्परेचर को। दिन के टाइम थोड़ा कूल रहेगा लेकिन रात के टाइम ऑटोमेटिकली वार्म हो जाएगा ताकि आपकी आंखों को थोड़ा आराम मिले और आपको सोने में हेल्प हो। एक बहुत अमेजिंग ऑप्शन यहाँ पर आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन का दिया गया है इस फोन में, क्योंकि आपको फुल एच डी प्लस से भी ज्यादा रेजोल्यूशन दिया गया है तो यहाँ पर आपको एक स्मार्ट रेजोल्यूशन का ऑप्शन मिल जाता है ताकि आप थोड़ी बैटरी सेव कर पाए। फोन ऑटोमेटिकली हाई रेजोल्यूशन और कम रेजोल्यूशन के बीच में स्विच करता रहता है ताकि आपको अच्छा एक्सपीरियंस भी मिले और आपको अच्छी बैटरी लाइफ भी मिल जाए। और यहाँ पर ही आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का ऑप्शन भी मिल जाएगा दोस्तों। बाय डिफॉल्ट ये डायनेमिक के ऊपर सिलेक्टेड है, लेकिन अगर आप चाहें तो सिक्सटी, नाइंटी या वन ट्वेंटी कोई भी screen refresh rate permanently choose कर सकते हैं।
डिस्प्ले के लिए एक और बढ़िया ऑप्शन आपको वीडियो एनहेंसर का भी दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो जब भी कोई वीडियो एप्लीकेशन आप यूज करेंगे उसके अंदर वीडियोस के कलर्स को फोन एनहेंस कर देता है, ज्यादा कॉन्ट्रास्ट ऐड कर देता है, जैसे कि यूट्यूब, नेटफ्लिक्स या फेसबुक के अंदर, ताकि आपको बेहतर एक्सपीरियंस मिल पाए। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर एक इंटरेस्टिंग फीचर मुझे देखने के लिए मिला। यहाँ पर आपको रिंगटोन थीम्स का ऑप्शन दिया गया है। काफी सारी थीम्स आपको मिलेंगी जिसके अंदर बहुत इंटरेस्टिंग रिंगटोन्स आपको दी गई हैं। कॉल्स के लिए, मैसेजेस के लिए, हर चीज के लिए डिफरेंट रिंगटोन यहाँ पर है और बहुत अच्छी ऑप्शंस हैं जो कि आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आप फेस अनलॉक यूज करते हैं तो इस फोन में एक से ज्यादा लोग भी फेस अनलॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप बायोमेट्रिक एंड पासवर्ड में जाएंगे, अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक ही फेस एनरोल्ड है, लेकिन अगर मैं इसके अंदर जाऊंगा तो यहाँ पर मुझे एडिशनल फेस एनरोल करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो अगर दो लोग फोन को यूज कर रहे हैं तो दोनों भी अपना फेस अनलॉक यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप ऐप्स के अंदर जाएंगे तो आपको ऐप ट्विन का ऑप्शन भी मिल जाता है। बेसिकली एक ही ऐप के दो अकाउंट्स अगर आपको यूज करने हैं तो ऐप क्लोन आप कर सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ सोशल मीडिया ऐप्स का सपोर्ट आपको मिलेगा। अभी के लिए सिर्फ फेसबुक मैंने इंस्टॉल किया है तो उसका ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा है। सेटिंग्स में सिक्योरिटी के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर सिक्योरिटी रिलेटेड बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं, जिसके पासवर्ड वोल्ट का एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आप अपने पासवर्ड सेव करना चाहते हैं, नॉर्मली हम अपने फोन्स में गूगल पासवर्ड यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर ओनर का भी एक पासवर्ड वोल्ट है जिसको आप यूज करके पासवर्ड उसके अंदर सेव कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऐप लॉक का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आपको ऐप्स को पासवर्ड प्रोटेक्ट करना है तो इस ऐप लॉक का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जस्ट आपको इसको सेटअप कर देना है। उसके बाद किसी भी ऐप के लिए अगर आप इसको एनेबल कर देंगे, उसके बाद अगर आप उस एप्लीकेशन को एनेबल करते हैं तो आपको पहले पासवर्ड या फेस अनलॉक या फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से इसको अनलॉक करना पड़ेगा। यहाँ पर ही आपको एक सेव का ऑप्शन भी दिया गया है, जिसको अगर आप सेटअप करते हैं तो आप किसी भी फाइल को हाइड करके और प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं। जैसे कि कोई भी इमेज, ऑडियो, वीडियो फाइल या किसी भी तरीके का फाइल है उसको आप यहाँ पर ऐड कीजिए और इसके अंदर सेव कर दीजिए और वो पासवर्ड प्रोटेक्ट हो जाएगा। इवन यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर आपको मल्टीपल सेव्स क्रिएट करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर स्विच सेव के अंदर अगर आप जाएंगे तो आप एडिशनल सेव्स भी क्रिएट कर सकते हैं। एक और अच्छा प्राइवेसी रिलेटेड ऑप्शन आपको प्राइवेसी के अंदर प्राइवेट स्पेस का मिल जाएगा। जैसे आप दो यूजर्स क्रिएट करते हैं ऐसे ही आप दो स्पेसेस क्रिएट कर सकते हैं जिसको आप डिफरेंट फिंगरप्रिंट की मदद से अनलॉक कर सकते हैं। अगर मैं ये फिंगरप्रिंट यूज करता हूं तो जो मेरा नॉर्मल स्पेस है वही लॉगिन होता है, लेकिन अगर मैं इस फिंगरप्रिंट से अनलॉक करूंगा तो जो मेरा दूसरा स्पेस है उसमें मैं लॉगिन कर जाऊंगा, जो कि एक सेकंड यूजर की तरह काम करता है। शॉर्टकट लेने के लिए एक अच्छा जेस्चर इस फोन में मैं आपको बताता हूं। आप इस तरीके से दो बार फोन के ऊपर नोक कर सकते हैं। इस तरीके से अगर आप नोक करेंगे तो डायरेक्टली एक स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाता है। और जब भी आपने एक स्क्रीनशॉट कैप्चर किया है तो इस स्क्रीनशॉट को आप इस तरीके से नीचे स्लाइड कर सकते हैं अगर आप स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट कैप्चर करना चाहते हैं। बेसिकली अगर आप लॉन्ग विंडो को एक ही स्क्रीनशॉट में कैप्चर करना चाहते हैं। वाईफाई टेथरिंग का ऑप्शन भी आपको इस फोन में मिल जाता है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को एनेबल करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होगा, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर पाएंगे। अगर आप कोई भी गेम प्ले करते हैं तो इस फोन में आपको गेमिंग असिस्टेंट या गेम मैनेजर भी दिया गया है। इस तरीके से अगर आप यहाँ से स्वाइप करेंगे तो ये गेमिंग मैनेजर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप बैलेंस्ड की जगह गेम मोड यहाँ पर एनेबल कर सकते हैं, जो कि थोड़ा बूस्ट कर देता है परफॉर्मेंस को। उसके साथ यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस नहीं मिलते हैं, सिर्फ एक एफ पी एस का ऑप्शन है। आप किसी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर सकते हैं या फिर ब्राइटनेस को कम या ज्यादा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, कैमरा के भी कुछ इंटरेस्टिंग features मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि पोर्ट्रेट मोड अगर आप इस फोन में यूज करते हैं तो आपको टू एक्स का एक मोड दिया गया है, जो कि काफी अच्छे पोर्ट्रेट्स कैप्चर कर देता है। और एक्चुअली अगर आप टू एक्स मोड यूज करते हैं तो फोन जो है वो डिफरेंट तरीके से बुके को प्रोसेस करता है, जो कि और ज्यादा फोटो को सुंदर बना देता है। वीडियो मोड में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर वीडियो मोड के अंदर भी आपको इस पोर्ट्रेट मोड को एनेबल करने का ऑप्शन दिया गया है। तो इस फोन में आप बुके वीडियोस भी कैप्चर कर सकते हैं, हालांकि ये सिर्फ रियर कैमरा में सपोर्टेड है। वीडियो के अंदर एक बहुत ही यूनिक फीचर आपको यहाँ पर मिलेगा, जो कि है सोलो कट का। अगर आप बहुत सारे लोगों को कैप्चर कर रहे हैं एक ही फ्रेम में तो आप इस मोड की मदद से वीडियो कैप्चर कर लीजिए और फोन जो है ऑटोमेटिकली जिसको आप चाहते हैं उसको फ्रेम में रख के एक पोर्ट्रेट वीडियो आपको दे देगा, जो कि एक अच्छे मोशन ट्रैकिंग के साथ भी आएगा और आपको एक अच्छा सोलो कट वीडियो मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक मोड मल्टी वीडियो का भी दिया गया है। अगर आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों को एक साथ कैप्चर करना चाहते हैं तो इस मल्टी वीडियो मोड को यूज कर सकते हैं। हालांकि मल्टी वीडियो मोड के अंदर भी एक और अच्छा मोड आपको यहाँ पर स्टोरी मोड का दिया गया है। अगर आप कुछ स्टोरी मोड या शॉर्ट वीडियोस बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे अच्छे प्रीसेट्स आपको दिए गए हैं। आप बस अपनी वीडियो शूट कीजिए, फोन जो है ऑटोमेटिकली एडिट करके आपको इस तरीके के आउटपुट्स बना के दे देगा। मोर के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एच डी आर वीडियो का ऑप्शन भी दिया गया है, जो कि additional H D R effect add कर देता है। और वीडियो में अगर आपके बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा लाइटिंग है या बहुत डिफरेंट तरीके की लाइटिंग में आप वीडियोस कैप्चर कर रहे हैं तो ये मोड काफी अच्छी वीडियोस कैप्चर कर देगा। मोर के अंदर आपको स्लो मोशन वीडियोस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। मैक्सिमम इस फोन में आप एट एक्स तक स्लो कर सकते हैं, मतलब कि to forty F P S का स्लो मोशन कैप्चर कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर इस फोन में आपको प्रो मोड का ऑप्शन भी दिया गया है, जिसके अंदर आपको वीडियोस के अंदर भी प्रो मोड का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि एक अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पर आप कैमरा के मैनुअल मोड की तरह हर एक सेटिंग को एडजस्ट कर सकते हैं अपनी मर्जी के हिसाब से। उसी के साथ दोस्तों अगर आप देखेंगे तो और काफी सारे कैमरा मोड्स यहाँ पर हैं, जैसे स्कैन डॉक्यूमेंट है, हाई रेजोल्यूशन मोड है, मैक्रो मोड है, जिनको आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन से फीचर सबसे ज्यादा अच्छे लगे। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।